Hello everyone, welcome back to KshipRaj world, यानी कि शिप्रा की दुनिया में आप सभी का स्वागत है। तो जैसा कि टाइटल देखकर आप समझ ही गए होंगे कि आज का हमारा जो वीडियो है वो किस टॉपिक से रिलेटेड है। तो जी हाँ, आज का जो हमारा टॉपिक है वो बरकत के उपाय से लेकर रिलेटेड है। फ्रेंड्स, जैसा कि हम लोग अक्सर सुनते हैं, सुनने में भी आता है बहुत से घरों में कि पैसा तो हमारे घर में बहुत आता है लेकिन टिकता नहीं है, यानी कि बरकत नहीं हो पाती है। तो बहुत से घरों में ये समस्या होती है। तो चलिए जान लेते हैं कि ये समस्या क्यों होती है और कौन-कौन से उपाय ऐसे होते हैं करने से जिनसे जो है हमारे घर में बरकत हो सकती है। तो एक वीडियो मैं पहले भी इस टॉपिक पर बना चुकी हूँ और उसे काफ़ी लोगों ने पसंद भी किया था। तो ये part 2 है। अगर आपने वो नहीं देखी है तो आप पहली जो मेरी वीडियो है बरकत के उपाय से लेकर वो देख लीजिएगा। मैं उसका या तो लिंक दे दूँगी या एंड स्क्रीन में उसे लगा दूँगी, तो आप डिस्क्रिप्शन भी एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सो फ्रेंड्स, स्टार्ट कर लेते हैं हमारी वीडियो। और ये जो भी उपाय मैं बता रही हूँ वो हमारे बड़े बुज़ुर्गों के द्वारा ही मैंने सुने हैं या हमारी जो दादी नानी है उनके द्वारा मैंने सुने हैं। तो मैं वो ही सब बातें आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। तो पहली जो मैं बात यहाँ पे करूँगी तो वो ये है कि घर की जो लक्ष्मी होती है, हमारे घर की जो गृहिणी होती है, तो हमेशा उसका हमें सम्मान करना चाहिए। घर में जितने भी लोग हैं उसका सम्मान करें और उसे हमेशा अपने बराबर का दर्जा दें। कई घरों में मैंने देखा है कि लेडीज़ को समान दर्जा, पुरुषों के समान दर्जा नहीं दिया जाता है। तो एक सबसे बड़ा रीज़न ये भी होता है जिनके घरों में बरकत नहीं होती है तो वो लेडीज़ को समान दर्जा नहीं देते हैं। तो हमेशा एक बात ये याद रखें कि जो घर की जो लेडीज़ होती हैं वो घर की लक्ष्मी होती है, तो उन्हें हमेशा सम्मान करें उनका और उन्हें समान दर्जा दें, तो हमारे घर में हमेशा बरकत बनी रहेगी। और सेकंड पॉइंट पे हम बात कर लेते हैं। तो दूसरा पॉइंट हमारा ये है कि घर की जो गृहिणी है ना, हमेशा जो खाना है, भोजन, वो हमेशा स्नान करके ही बनाए। सुबह सबसे पहले उठकर ईश्वर का ध्यान करना चाहिए हम सभी को, और नहा धोकर ही घर की गृहिणी को जो है खाना वगैरह बनाना चाहिए और रसोई घर में स्नान करके ही प्रवेश करना चाहिए। तो हमारे घर में हमेशा बरकत बनी रहती है। तीसरा पॉइंट यहाँ पर मैं बात करूँगी कि मॉर्निंग के टाइम में तो पॉसिबल नहीं हो पाता है, लेकिन इवनिंग टाइम में सभी लोग एक साथ रहते हैं तो परिवार के सब लोगों को मिल बैठकर एक साथ खाना चाहिए। इससे परिवार में खुशहाली भी रहती है और दूसरा बरकत भी होती है। और इसके अलावा हम फोर्थ पॉइंट पे आ जाते हैं। बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स होते हैं, बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं जिन्हें अगर हम फॉलो करते हैं, जैसे हमारी दादी नानी हमें बताया करती थी, उसके अकॉर्डिंग हम अगर चलते हैं तो हमारे घर में ज़रूर से बरकत होती है। तो फोर्थ पॉइंट पे हम लोग आ जाते हैं कि जब भी हमारे घर में सैलरी आए ना, तो सबसे पहले घर की जो लक्ष्मी है उसे देनी चाहिए और उन्हीं के हाथों से हमें भगवान को अर्पित करवानी चाहिए घर में जब भी सैलरी आए। और इसके अलावा घर की जो बहन बेटियां हैं उनके लिए हमें एक हिस्सा ज़रूर से निकालना चाहिए हमारी सैलरी का, तो ज़रूर ज़रूर हमारे घर में बरकत होती है। और नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट है वो ये है कि जब भी घर के पुरुष जो हैं घर से निकले काम के लिए तो हमेशा कुछ ना कुछ खा के निकले, खाली पेट कभी भी ना निकले, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि खाली पेट जाते हैं तो माता जो अन्नपूर्णा है वो नाराज़ हो जाती है। तो हमेशा जब भी घर से बाहर काम के लिए निकले तो कुछ ना कुछ खाकर नाश्ता करके ही निकले। और इसी से रिलेटेड एक और पॉइंट है कि जब भी घर के जो पुरुष हैं वो घर वापस आएँ तो कुछ ना कुछ लेकर आएँ साथ में, चाहे वो बच्चों के लिए चॉकलेट टॉफ़ी क्यों ना हो या कोई फ्रूट क्यों ना हो, तो हमेशा कुछ ना कुछ लेकर आएँ, खाली हाथ ना लाएँ, तो इससे भी हमारे घर में बरकत बनी रहती है। तो इसके अलावा हम फ्रेंड्स नेक्स्ट पॉइंट पर आ जाते हैं कि जब भी हम किसी शुभ कार्य के लिए घर से बाहर निकलें तो भगवान का आशीर्वाद या और अपने बड़े बुज़ुर्गों का आशीर्वाद लेकर निकले, इससे हमें ज़रूर ज़रूर सफलता मिलती है और घर में भी बरकत होती है। सफलता मिलेगी तो ऑटोमेटिकली घर में बरकत भी होगी, पैसा आएगा, बरकत होगी। तो ये छोटी छोटी बातें जो होती हैं जो हमें हमारी दादी नानी बताया करती थी या हमारे बड़े बुज़ुर्ग हमें आज भी बताते हैं, तो इन सब चीज़ों को फॉलो करने से बहुत फ़ायदे होते हैं। हम ये सोच लेते हैं कि हाँ पुरानी बातें हैं, ऐसा करने से कुछ नहीं होता, लेकिन हाँ सच में अगर हम इन सब चीज़ों को, बातों को फॉलो करते हैं तो काफ़ी हमें फ़ायदा भी मिलता है इन सब चीज़ों का। इसके अलावा घर की जो महिलाएं हैं वो साफ़ सफाई का विशेष तौर पर ध्यान रखें। घर में यदि मकड़ी के जाले वगैरह हो तो वो बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। समय समय पर वीकली हमें उन्हें साफ़ करते रहना चाहिए। साथ ही साथ घर में यदि रुकी हुई घड़ी अगर आपके घर में है, अक्सर हम देखते हैं कि घड़ी रुक जाती है और या तो हम सेल नहीं डाल पाते आलस के कारण, या कई पुरानी घड़ियाँ भी होती हैं, रिस्ट वॉच भी हो गई या दीवार घड़ी भी हो गई, तो इन सब चीज़ों को, रुकी हुई घड़ियों को हमें घर पे बिल्कुल भी नहीं रखना चाहिए, क्योंकि पहले के लोग कहा करते थे कि रुकी हुई घड़ी को रखने से ना हमारा समय भी रुक जाता है, तो रुकी हुई घड़ी को भी हमें घर पे नहीं रखना चाहिए। साथ ही हमारे स्टोर रूम में या छत पर कई ऐसे सामान लगे रखे रहते हैं, जैसे जंग लगा कोई सामान है, लोहे की चीज़ें हैं या यूज़फुल ना हो कोई भी चीज़, तो उन्हें भी हम रखे रखते हैं, सो उससे काम आ जाएगा, आगे कभी काम आ जाएगा, और वो जो सामान है वो काम ही नहीं आता है, तो उसे भी हमें हमारे घर में नहीं रखना चाहिए, इससे भी हमारे घर में बरकत नहीं होती। तो इन सब छोटी छोटी बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए। इसके अलावा जब भी घर में कोई शुभ कार्य हो या मंगल कार्य हो तो हमें हमारे पितरों के लिए सबसे पहले, भले 11 रुपये ही हम निकालें, लेकिन हमें हमारे पितरों के लिए सबसे पहले 11, 21 जितना भी आपकी श्रद्धा हो उस हिसाब से निकालना चाहिए। इससे हमारे पितरों की कृपा भी हम पर बनी रहती है और घर में भी बरकत बनी रहती है, साथ ही नेगेटिविटी भी नहीं आती है।
इसके साथ ही फ्रेंड्स, मैंने पिछली वीडियो में बहुत सी ऐसी बातें बताई थी, वो मैं शॉर्ट में आपको बता देती हूँ कि सबसे पहले घर की जो स्त्री है उसे नहाना चाहिए, फिर ही रसोई में जाना चाहिए। तुलसी जी में हमें पानी देना चाहिए, ईश्वर का दोनों समय हमें स्मरण करना चाहिए सुबह शाम में, और पहली जो रोटी है वो गाय के लिए निकालनी चाहिए। जितनी भी छोटी छोटी चीज़ें हैं वो मैंने part 1 में बता रखी हैं। यदि आपने मेरी वीडियो नहीं देखी है तो उसे आप ज़रूर से देखिएगा। मैंने पहले भी कहा डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दूँगी, तो आप उसे ज़रूर देख लीजिएगा। ये part 2 था तो इसमें कुछ बातें और मैंने बताई हैं। साथ ही मैं ये भी कहूँगी कि हालांकि ऐसा नहीं होता, आजकल हम डाइनिंग टेबल वगैरह में बैठकर ही खाना खाते हैं, लेकिन पहले कहा जाता था, पहले हम सब लोग ज़मीन में बैठकर ही खाना वगैरह खाया करते थे, तो इससे कहा जाता था कि घर में एक साथ बैठकर खाने से, ज़मीन में बैठकर खाने से घर में बरकत बनी रहती है। तो ये छोटी छोटी बातें होती हैं, इनसे हम हमारे घर में बरकत कर सकते हैं। पैसा नहीं टिकता है तो ज़रूर से अगर आप लोग इन सब चीज़ों को फॉलो करेंगे तो ज़रूर ज़रूर आपके घर में पैसा टिकेगा, बरकत होगी। तो ये थी मेरी आज की छोटी सी वीडियो। इसे मैंने ज़्यादा डिटेल में नहीं बनाया है क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा फिर लंबी हो जाती है और बोरियत होने लगती है। तो फटाफट से मैंने छोटी छोटी जो बातें हैं जो हमारी दादी नानी हमारे साथ शेयर करती थी और हमारे बड़े बुजुर्ग हमारे साथ शेयर करते हैं, तो वही चीज़ें बस मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है। वीडियो कैसी लगी, यूज़फुल लगे तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।